सो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का टारगेट सिविल सर्विसेज में। चलिए आज हम लोग करेंगे प्रैक्टिस सेट नंबर 11। ठीक है, इससे पहले क्या 10 सेट हम लोग कर चुके हैं जो कि आपके pet EXAMINATION -2021 के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है, UPSSSC GK के लिए, जिसमें से आपके 50,000 पोस्ट जो है वो भरी जाएगी। ओके फ्रेंड, तो आइए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन, साथ में आप भी सॉल्व करते रहिए। ओके, सो फर्स्ट क्वेश्चन है, ऋग्वेद में अघन्या का प्रयोग हुआ है। ठीक है, यहाँ पे डायरेक्ट बात हो रही है ऋग्वेद में अघन्या शब्द का प्रयोग किसके लिए हुआ है। ये चार ऑप्शन आपके सामने वेरी इंपॉर्टेंट है। pet EXAMINATION यानी आपके 40,000 पोस्ट जो है इसी से भरी जाएगी। ओके, सो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी, यानी गाय के लिए यूज़ किया गया है। किसका नाम? अगन्या शब्द का। ओके, ऋग्वेद क्या है कि भारत यूरोपीय भाषाओं का सबसे पुराना एक निर्देश है। इसमें अग्नि, इंद्र, मित्र, वरुण आदि देवताओं की स्तुतियाँ संग्रहित हैं। ठीक है, इस ग्रंथ के अनेक तथ्य अवेस्ता में मिलते हैं। ऋग्वेद में ही गाय के लिए अघन्या का प्रयोग किया गया। ठीक है, तो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी, यानी गाय से राइट ऑप्शन। कितने क्वेश्चन आपके सही हुए आप कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके जरूर बताना। ओके, चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूमि स्पर्श मुद्रा की सारनाथ बुद्ध प्रतिमा किससे संबंधित है? ठीक है, यहाँ पे डायरेक्ट बात हो रही है भूमि स्पर्श के बारे में। ठीक, सो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी, यानी गुप्त काल से। अगर हम बात करें तो गुप्त काल की चित्रकला का जन्म विशेषता मथुरा शैली द्वारा स्थापित प्रतिमानों पर आधारित था। गुप्त मूर्ति कला के सर्वोत्तम उदाहरण सारनाथ की मूर्तियों और चित्रकला के सर्वोत्कृष्ट उदाहरण अजंता बौद्ध कला है। भूमि स्पर्श मुद्रा की कुछ प्रतिमा गुप्त काल से भी संबंधित हैं। ठीक है, तो यहाँ पे गुप्त काल इज राइट ऑप्शन, ध्यान दीजिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, विश्व के किस अवतार को समुद्र से पृथ्वी का उद्धार करते हुए अंकित किया जाता है? देखिए यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी वराह। ठीक है, विष्णु के वराह अवतार को समुद्र से पृथ्वी का उद्धार करते हुए दिखाया गया है। गुप्त काल की कई मूर्तियां विष्णु के इस रूप में दिखाई गई हैं, तो गुप्त काल यानी वेरी इंपॉर्टेंट है। ओके, सो नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, एलोरा के कैलाश मंदिर का निर्माण किसने कराया था? ठीक है, यहाँ पे एलोरा के कैलाश मंदिर के बारे में पूछा जा रहा है। सो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन ए, यानी राष्ट्रकूटों ने। एलोरा के प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण राष्ट्रकूट शासक कृष्ण प्रथम ने करवाया था। ध्यान दीजिएगा, राष्ट्रकूट राजवंश का संस्थापक दंती दुर्ग था। इसकी राजधानी मणिकर या मान्यखेत वर्तमान मालखेड़ सोलापुर के निकट है। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, मगध का कौन सा सम्राट अपरो परशुराम के नाम से जाना जाता था?
सो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी यानी महापद्म नंद। ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको आप नोट कर लीजिएगा। क्यों? क्योंकि इसने एक राट और एक अच्छन्न की उपाधि भी धारण की थी। ठीक है, इसने एक विशाल साम्राज्य स्थापित किया था। चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, अलबरूनी भारत में कब आया था? ठीक है, तो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी भैया ग्यारहवीं शताब्दी में अलबरूनी महमूद गजनवी के आक्रमण के समय भारत आया था। इसकी प्रसिद्ध पुस्तक किताबुल हिंद तत्कालीन इतिहास जानने का एक महत्वपूर्ण साधन है। इसमें भारतीय संगीत, गणित, इतिहास, भूगोल, खगोल, दर्शन आदि की समीक्षा की गई है। वेरी इंपॉर्टेंट है। चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, मत विलास प्रहसन का लेखक कौन है? यहाँ पर राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी यानी महेंद्र वर्मन की बात हो रही है। देखिए मत विलास प्रहसन के लेखक महेंद्र वर्मन है। ये पल्लव वंश के शासक थे जो तमिल संत अय्यर के प्रभाव में आकर शैव बन गए थे। ठीक है, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये सारे आपके pet exam के लिए, यानी आपको pet exam तो क्लियर करना होगा तभी आप नेक्स्ट चरण में जा सकते हैं। चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने अनाज से कर हटा दिया था? कर मतलब यहाँ पे बात हो रही है टैक्स के बारे में। ठीक है, टैक्स समाप्त कर दिया था। सो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी यानी सिकंदर लोदी के बाद। ठीक, बहलोल लोदी का उत्तराधिकारी सिकंदर शाह लोदी हुआ, जो लोदी वंश का सर्वश्रेष्ठ शासक था। राज के हिसाब किताब की लेखा परीक्षण प्रणाली की शुरुआत की। उसने खाद्यान्न करो यानी अनाज कर को समाप्त कर दिया तथा व्यापार से प्रतिबंध को हटा दिया, जिससे लोगों को आर्थिक समृद्धि को बढ़ावा मिला। तो यहाँ पे टैक्स जो है वो हटाया था सिकंदर लोदी ने। ठीक है, चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, भक्ति आंदोलन के निम्नलिखित नायकों में से कौन इस नाम से प्रभावित था? सो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी यानी नामदेव। वेरी इंपॉर्टेंट है। चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने भारत सरकार अधिनियम 1935 को गुलामी का अधिकार पत्र कहा था? यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन है यानी पंडित जवाहरलाल नेहरू ने 1935 अधिनियम को क्या कहा था? दासता का अधिकार पत्र। उन्होंने इस अधिनियम को एक ऐसी मशीन बताया जिसमें ब्रेक अनेक है लेकिन इंजन कोई नहीं है। ठीक है, जिन्ना ने इस अधिनियम के बारे में कहा कि पूर्णतः सड़ा हुआ, मूल रूप से बुरा और बिल्कुल अस्वीकृत है। सी राजगोपालाचारी ने इसे द्वैध शासन से भी बुरा बताया था। चलिए अगला क्वेश्चन है, राणा सांगा ने निम्नलिखित देशों में से किस में बाबर के विरुद्ध लड़ाई की? ठीक है, निम्नलिखित लड़ाई में से, ठीक है, यहाँ पे देश नहीं रहेगा, सॉरी। राणा सांगा ने निम्नलिखित लड़ाइयों में से किस में बाबर के विरुद्ध लड़ाई की थी?
सो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी यानी खानवा का युद्ध is the right option. Babur को भारत पर आक्रमण करने का निमंत्रण पंजाब के शासक दौलत खां लोधी एवं मेवाड़ के शासक राणा सांगा ने दिया था। खानवा का युद्ध हुआ था आपके 1527 ईस्वी में, डेटा याद रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1885 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का महासचिव कौन था? देखिए यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन है यानी ए ओ ह्यूम ने, ठीक है। भारतीय राष्ट्रीय संघ की स्थापना की थी, जिसका प्रथम अधिवेशन 28 दिसंबर 1885 को बम्बई स्थित गोकुलदास तेजपाल संस्कृत विद्यालय में आयोजित किया गया था, ठीक है। जिसे क्या है, दादा भाई नेहरू जी के सुझाव पर भारतीय राष्ट्रीय संघ का नाम बदलकर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस रख दिया गया। भारतीय कांग्रेस का महासचिव स्वयं एलन एक्टिव ह्यूम को बनाया गया तथा अध्यक्ष व्योमेश चंद्र बनर्जी को बनाया गया, ठीक है, डब्ल्यू सी बनर्जी को। सो फ्रेंड ये रही वीडियो, वीडियो को लाइक करो, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, यानी pet exam निकालना, कंटिन्यू वीडियो मिलेगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Okay thanks, best of luck, thank you, धन्यवाद।